अनएक्सपेक्टेडली, उम्मीद से बाहर, उम्मीद नहीं थी मुझे। My head popped out of the water, अचानक जिसे मेरी कोई उम्मीद नहीं थी, क्या हुआ? My head popped out of the water, to pop out यानी निकल जाना, बाहर आना अचानक। आप लोग जब कुछ देखते हैं सोशल मीडिया में वीडियो या कुछ भी, तो अचानक कुछ विज्ञापन आता है, अचानक कोई सा आइकन आता है, वो क्या होता है? पॉप आउट। और इसीलिए विज्ञापन देने वाले कई लोग पूछते हैं कि did you like popup, मतलब क्या आपको ऐसा विज्ञापन पसंद है? तो वो पॉपअप मैंने विज्ञापन निकलना। तो यहाँ पर my head popped out of the water, पानी के अंदर मैं डूब रहा था, घुस गया था अंदर, अब धीरे धीरे ऊपर आया, पानी भी कम हुआ और मेरा सिर पानी से बाहर आया। अचानक ये सब हुआ, अनएक्सपेक्टेडली, उम्मीद से परे। Unexpectedly my head popped out of the water, पानी से बाहर मेरा सिर निकला। आफ्टर फ्यू मीटर क्या होता है, जब बहुत तेज तरंग आती है और जब टकराती है उसके बाद तरंग वापस जाती है तो अपने साथ बहुत सारा पानी वापस ले जाती, तो पानी का जो स्तर होता है, लेवल, वो बहुत नीचे आ जाता है और नीचे डूबा हुआ आदमी ऊपर आ जाता है तो उसका जल्दी वो ऊपर आ जाता है पानी के। This is what happened exactly with this gentleman, that his head popped out a few metres away. उसने देखा कि कुछ मीटर दूर वेव वॉकर डूब रहा था। वेव वॉकर क्या है? आपको मैंने बताया, वेव वॉकर उस बोट का, उस जहाज का नाम है जिसकी यह घटना बताई जा रही है। वेव वॉकर, वेव वॉकर मेरे से कुछ किलो, कुछ मीटर ही दूर था, यानी कुछ फीट ही दूर रहा होगा, 30, 40, 50 फीट, और वो कैप्साइज कर रहा था। टू कैप्साइज मतलब डूबना। Wave walker was near capsizing, लगभग डूबने की कगार पर था। हर मास्ट ऑलमोस्ट हॉरिजॉन्टल। अभी हमने पढ़ा वर्टिकल, जमीन की सतह से सीधा ऊपर खड़ा हुआ हो तो वर्टिकल, कोई भी चीज वर्टिकल किसी चीज को रखना, और जमीन पर लेटा हुआ हो, जमीन के बराबर हो तो वो होगा हॉरिजॉन्टल। तो जो पानी का जो जहाज था, वो जहाज को मैं देखा जैसे ही मेरा हेड पॉप आउट हुआ, the moment my head popped out I saw the ship, the wave walker little near me, and I found it's lying almost, it's almost sinking, लगभग डूबने ही वाला है और हॉरिजॉन्टल पड़ा हुआ है, यानी पूरा गिर गया।
उल्टा तो नहीं हुआ था पर पूरा लेट गया था। और उसका जो मास्ट था, यानी जो सबसे लंबा मस्तूल जिसमें पाल लगी होती है, wave water was near capsizing, her mast almost horizontal. उसका मास्ट जो था वो लगभग पानी के साथ साथ पानी के बराबर लेटा हुआ था। Then a wave hurl, और फिर एक और पानी का जोर का झोंका आया। हर्ल मतलब H U R L, H U R L मतलब हर्ल मतलब उड़ाना, जोर से धक्का देना। He hurled a stone at me, उसने मुझ पर एक पत्थर फेंका। टू हर्ल मतलब फेंकना, हर्ल माने जोर से फेंकना। So then a wave hurl, और एक तरंग फिर आई। यानी जैसे ही मेरा सिर उठा, मैंने देखा जहाज खड़ा है और डूब रहा है, लगभग डूबने की कगार पर है, और उसका जो मास्ट है वो हॉरिजॉन्टल है, यानी वो जहाज गिर चुका है, पूरा अपसाइड डाउन नहीं हुआ है लेकिन गिर चुका है। उसका मास्ट जो है वो जमीन, वो समुद्र की सतह के साथ साथ लंबा लगा हुआ। और जब ये था उसी समय एक और जोर की लहर आई, और वो लहर इतनी जोर की थी, इतनी जोरों से वो लहर आ रही थी, वैसे ही बहुत जोरों से आ रही थी एक के बाद एक। इस लहर ने तो हमारा जो जहाज जिसे मैं देख रहा था कि लगभग डूबने वाला है, कैप्साइज होने वाला है, वह जहाज मेरा एकदम सीधा हो गया। That wave hurled my ship upright, उसने मेरे जहाज को सीधा फेंक दिया, सीधा कर दिया, उसको उठा के सीधा कर दिया। किसने? तरंगों ने। तरंगों ने ही उसे गिराया था, अब तरंगों के ही प्रभाव से वो सीधा भी हो गया, बहुत बड़ी बात थी। और जो मेरी लाइफ लाइन थी, my life line jerked taut, my life line jerked taut. Life line क्या है? मैंने बताया था लंबी रस्सियां जो होती हैं जिससे लोग बंधे रहते हैं, वो लाइफ लाइन कहलाती हैं। तो जैसे ही मेरा जहाज सीधा हुआ, मेरी जो रस्सी थी, लाइफ लाइन की रस्सी, it jerked taut, taut माने कड़ा हो जाना, तन जाना, और जर्क मतलब झटका, जे ई आर के जर्क यानी झटका। कार की, कार बहुत जर्क कर रही है भाई, बोलते हैं ना हम लोग, कार में बहुत जर्क हो रहा है, मतलब बहुत झटके लगने हैं। कार का शॉकअप जब ठीक नहीं रहता तो ऐसे ही होता है, तो बहुत जर्क कर रही है। सड़क उबड़ खाबड़ रहती है तो हम कहते हैं बहुत जर्क हो रहा है यहाँ। तो जर्क माने झटका, हिलना। तो जो जैसे ही मेरा जहाज सीधा हुआ, सीधा होने से उसकी जो रस्सी थी और मैं जहाँ था उसमें रस्सी में तनाव आ गया, and I felt it, my life line jerk taut, I grab the guard rails and sailed through the air. I grab the guard rail, to grab मतलब जोर से पकड़ लेना। गार्ड रेल किसको बोलते हैं? रेल मतलब ट्रेन नहीं, रेल मतलब ट्रेन की पात नहीं, रेल मतलब कई जगह आप देखेंगे सीढ़ियों में पाइप लगा रहता है पकड़ के चढ़ने के लिए, लंबे पाइप स्टील के। कई जगह आप देखेंगे दीवार जब ख़त्म होती है, जिसे हम पैरापेट वॉल कहते हैं, पैरापेट वॉल, तो पैरापेट वॉल की थोड़ी ऊंचाई बढ़ाने के लिए एक फीट ऊंचाई पर लोहे के तार को, लोहे के पाइप को डाल दिया, वो भी रेल कहलाता। कोई भी चीज़ ऐसी पतली लंबी हो वो रेल कह सकते हैं उसे। तो यहाँ पर क्या हुआ कि जो पाइप था, जैसे ही मैं, मेरी रस्सी कड़ी हुई, मैंने वो लाइफ लाइन कड़ी हुई, मैं एकदम I sailed through the air, I grab the whole guard rail. मैंने वो जो रेल है, लोहे की रेल जो जहाज में लगी थी, उस रेल को मैंने पकड़ा और सीधा सेल थ्रू और अपना रास्ता बनाते हुए, to sail through the air, और हवा में अपना रास्ता बनाते हुए मैं वॉल, मैं वेव वॉकर का जो मेन बूम है उसमें आ गया। पानी में था, जहाज भी डूबा हुआ था, जहाज खड़ा होता है और जैसे ही खड़ा होता है जहाज से जो मेरी रस्सी बंधी हुई वो कड़ी हो जाती है। उस कड़ी रस्सी को मैं पकड़ के हवा में, I sailed through the air, हवा में मैं से पकड़ के ऊपर ऊपर चढ़ता हूँ और जो रेल बना हुआ है रेल से जंप करके मैं कहाँ आ जाता हूँ, जहाज वेव वॉकर के बूम में आ जाता हूँ, उसके जो प्लेटफॉर्म है उस पर पहुँच जाता हूँ। घटना बहुत तेजी से हो रही है और देखिए इनकी बहादुरी, that man was alive, his head popped up and he came to the ship now. और जहाज भी सीधा हो गया। भाग्य था उनका कि अगली तरंग ने जहाज को, डूबते जहाज को सीधा कर दिया था। Subsequently, wave tossed me round the deck like a rag doll. अब जब मैं जहाज पे आया तो जहाज में तो पानी भरा हुआ था, तो सब्सिक्वेंटली मतलब क्या, इसके बाद, सब्सिक्वेंटली मतलब इसके बाद, इसके बाद जो वेव्स थी उन्होंने मुझे टॉस कर दिया। टॉस करना मतलब उछाल देना। जहाज के ऊपर जो पानी था डेक में बहुत भरा हुआ था, मैं उस पर गिरा, आया, कूदा और पानी, जहाज के पानी में मैं उछलने लगा, यहाँ से वहाँ मुझे जहाज का पानी फेंकने लगा। It tossed me around the deck like a rag doll. कैसे? रैग डॉल जैसा। टॉस करना मतलब उछालना। मुझे वो पानी उछालने लगा। कैसे उछालने लगा? रैग डॉल की तरह। रैग मतलब फटा चीथड़ा कपड़ा। रैग का अर्थ क्या होता है? फटा चीथड़ा कपड़ा।
The story of Ambani is from is from rags to riches story. The story of Ambani is a rags to riches story. Rags मतलब चीथड़े फटे कपड़े, दरिद्रता। Rags to riches, R I C H E S, riches मतलब धन। गरीबी से अमीर बनने की कहानी है अंबानी की। ये एक वाक्य ऐसी मैंने बनाया है आपकी जानकारी के लिए कि रैग मतलब फटे चीथड़े कपड़े, दरिद्रता। तो मेरे को रैग डॉल, ऐसे फटे चीथड़े गुड़िया की तरह, खिलौने की तरह मुझे वो पानी है जो उछालने लगा यहाँ से वहाँ जहाज़ के अंदर ही। परिणाम क्या हुआ? माय लेफ्ट रिब क्रैक्ड, मेरा बायां जो पसली थी, बाईं पसली वो टूट गई, क्रैक हुई, वो टूट गई, क्योंकि मैं टकराया था व्हील से बुरी तरह। उसके बाद फिर मैं पानी के अंदर पड़ा था, फिर मैं आया और ले दे के कैसे भी करके मैं जैसे ही जहाज़ में आता हूँ, जहाज़ का पानी मुझे उछालने लगता है यहाँ वहाँ, खिलौने की तरह मुझे यहाँ से फेंकता है वहाँ, उससे टकराता हूँ दीवार की, जहाज़ की दीवार से, वहाँ से फिर टकरा के इधर टकराता हूँ। ऐसा दृश्य वहाँ मेरे साथ हो रहा था। तो my ribs cracked, my mouth filled with blood, मुंह में खून आ गया। फिल मतलब भरना, फिल माने भरना, तो my mouth filled with blood, my ribs cracked, rib यानी पसली, रिब यानी पसलियाँ, मेरी पसलियाँ क्रैक हो गई, टूट गई। My mouth filled with blood and broken teeth, और दांत भी टूटे हुए थे जो मेरे मुंह में थे, टूटे दांत, यानी बुरी तरह मैं घायल हो गया था। और घायल होने का असली कारण क्या था? The, the water over the ship, on top of the ship deck, it was sending me off from one wall to another, and I was hitting the wall, being thrown to the other side of the wall, and also the rails. So all this created deep injury for me. I broke my ribs, I broke my teeth, and there was blood all in my mouth. Somehow I found the wheel. जब ऐसा सब हो रहा था तो इस उछल कूद में पानी के द्वारा जब मैं उछाला जा रहा था यहाँ से वहाँ, क्योंकि हवा तो बहुत तेज़ी से, पानी उछल क्यों रहा था, तरंगें बहुत तेज थी, जहाज़ भी बहुत डावाडोल हो रहा था, मास्ट या पाल भी अब उसका ख़राब हो गया था, तो जहाज़ की दिशा नहीं थी और तेज़ हवाएं और तेज़ रंगों के कारण जो डेक में जो पानी था वो पानी बुरी तरह यहाँ से वहाँ मुझे उछाल रहा था।
इसी उछाल में मेरा हाथ टकराया वो व्हील से जो जहाज़ का होता है, स्टीयरिंग जिसको मैं कह रहा हूँ। I found the wheel जो बहुत बड़ा लोहे का होता है, और लाइंड अप द स्टर्न, उस व्हील की मदद से मैंने पाल को ठीक किया। पाल की दिशा, पाल किस काम के आता है? पाल जहाज़ को दिशा देने के काम आता है। हवा आती है, पाल से टकराती है, तो उसको काटने के बदले उसे रोकते हैं और उस रोकने का जो प्रेशर होता है उससे जहाज़ की दिशा बदलती है। पाल का संबंध हवाओं से है। तेज हवाएँ चलेंगी, पाल से टकराएँगी, तो पाल से कितना टकराना है ये व्हील से तय किया जाता है। तो मैंने व्हील पकड़ा, मेरा हाथ व्हील तक पहुँच गया। अब देखिए भाग्य कैसा साथ दे रहा है। वापस मैं शिप में आ गया था डूबने के बाद भी, और व्हील भी मुझे मिल गया। और व्हील जैसे ही मुझे मिला, मैंने सबसे पहले क्या किया कि जो स्टर्न है, जो पाल है, उसकी पोजीशन को ठीक किया ताकि वो तरंगों के साथ पाल हो जाए, ताकि हवा टकराए ना, हवा के साथ पाल की दिशा हो जाए, क्योंकि हवा की टकराहट से पाल को बहुत झोंका लगता था और जहाज बहुत डगमगाने लगता था। तो ऐसा ना हो, इसलिए मैंने क्या किया, I found the wheel, lined up the stern. Line up करना मतलब स्टर्न को एक सही दिशा दी for the next wave and hung on, और hung on, hang on, to hang, to hang माने फांसी देना, टू हैंग माने फांसी देना। Shaheed Bhagat Singh was hanged to death. Shaheed Bhagat Singh को फांसी दी गई थी, हैंग। और हैंग ऑन मतलब जैसा मैंने पहले राइड ओवर बताया, ऐसे यहाँ पे हैंग ऑन का अर्थ बदल गया। हैंग ऑन मतलब लगे रहना, हैंग ऑन माने लगे रहना। मैं लगा रहा। ये पानी की लहर मुझे यहाँ मार रही थी, वो पानी की लहर मुझे यहाँ मार रही थी, जहाज ऐसा डगमगा रहा था, हवा वहाँ से आ रही थी, पानी की बौछार यहाँ से आ रही थी, जो मस्तूल है, जो मास्ट है वो अलग हिल रहा था। लेकिन किसी भी तरह से जो व्हील मुझे मिल गया था मैं उसको पकड़े रखा, उसको नहीं छोड़ना चाह रहा, क्योंकि व्हील से मैं दिशा दे सकता था जहाज को। और जब व्हील, जब मैंने पाल को दिशा दी तो अब मैं अगले तरंग की वेट कर रहा था, बड़ी तरंग कोई सी आएगी और फिर कुछ अधिक घटना होगी, उसकी तैयारी में मैं मजबूती से पकड़े रहा व्हील को, क्योंकि तरंगें तो एक के बाद एक आती हैं, बनती हुई आती हैं।
वाटर वाटर एवरीवेयर ये जो लाइन है बड़ी प्रसिद्ध है। एक एक प्रसिद्ध कविता की लाइन है। Water water everywhere but not a drop to drink water water everywhere but not a drop to drink मतलब क्या? चारों तरफ़ पानी है, पर पीने के लिए एक बूंद पानी नहीं है। चारों तरफ़ पानी होते हुए पीने के लिए पानी ना होना but not a drop to drink पीने के लिए पानी ना होना, ऐसा होता है क्या? बिल्कुल, बहुत बार ऐसा होता है। जब हम बाढ़ में फंस जाएँ, समुद्र के अंदर फंस जाएँ, समुद्र में फंस जाएँ तो समुद्र का खारा पानी तो पिया नहीं जाता, बाढ़ का गंदा पानी पिया नहीं जाता। है तो पानी में, लेकिन पीने के लिए एक बूंद नहीं, प्यास लग रही है। वो गंदे पानी को पिया नहीं जाएगा, समुद्र के खारे पानी को पिया नहीं जाएगा। तो ये स्थिति है। तो यहाँ पे नैरेटर कह रहा है water water everywhere but not a drop water water everywhere चारों तरफ़ पानी दिख रहा है मुझे। I could feel that the ship had water below also मैं महसूस कर लिया कि जहाज़ में अंदर भी पानी घुस गया है। ऊपर तो पानी था ही, अब अंदर भी घुस गया है। But I dare not abandon the wheel to investigate ये वाक्य का क्या अर्थ है? But I dared not abandon the wheel to investigate लेकिन मैंने डेयर मतलब हिम्मत करना, लेकिन मैंने हिम्मत नहीं की। आई डेयर्ड नॉट क्या? मैंने किस चीज़ की हिम्मत नहीं की? टू एबंडन माने छोड़ देना, त्याग देना। किस चीज़ के त्याग की हिम्मत नहीं की? बताइए। मैं व्हील को बहुत जोरों से पकड़ा हुआ था, क्योंकि व्हील से ही तो जहाज़ की दिशा को कंट्रोल होता है। व्हील बहुत महत्वपूर्ण चीज़ होती है जहाज़ की। मैं कितनी भी तेज हवा आए या नीचे जो पानी भर गया था, उसको देखने के लिए मैं छोड़ा नहीं व्हील को। मैंने कहा वो देखी जाएगी, पानी भर गया है तो अभी तो मैं व्हील पकड़े रहूँ, क्योंकि अगली तरंग फिर आने वाली है। पानी का अगला झपार, अगली बौछार, हवा की अगली तरंग फिर आने वाली है। उसकी तैयारी में व्हील को पकड़ा था। तो टू डेयर मतलब हिम्मत करना, डेयर नॉट मैंने हिम्मत नहीं किया। एबंडन मैंने छोड़ना, छोड़ने की हिम्मत नहीं किया। The wheel to investigate, wheel को छोड़ने की हिम्मत नहीं किया। छोड़ने की हिम्मत नहीं किया व्हील की, क्या किस पर्पस के लिए? टू इन्वेस्टिगेट, टू इन्वेस्टिगेट मतलब खोजबीन करना, जाँच करना, जांचना, खोजबीन करना मतलब टू इन्वेस्टिगेट। इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ऐसी संस्थाएँ जिनका काम है जाँच करना। जैसे इन्वेस्टिगेशन एजेंसी क्या क्या है?
भारत में CBI, ED, Enforcement Directorate, Central Bureau of Investigation, तो ये जो हैं इनका काम क्या है? इन्वेस्टिगेट करना, जांच करना, खोजबीन करना। तो मैं खोजबीन के नाम से, जांच करने के नाम से मैंने व्हील को छोड़ने की हिम्मत नहीं की। क्या जांच करने के नाम से? नीचे पानी कहाँ से आ गया, क्यों भर गया, जहाज में क्या हो गया, ये देखने के लिए मैंने जाने का विचार त्याग दिया, मैंने सोचा ही नहीं। But I dare not abandon the wheel to investigate. Suddenly, अचानक, the front hatch of was thrown open and Mary appeared. अचानक एक सामने का दरवाज़ा खुला, छत में जो एक कैबिन जैसा कमरा जैसा कुछ था, कैबिन क्या रहा होगा, वो नीचे उतरने का रास्ता रहा होगा, उसका दरवाज़ा रहता, वो दरवाज़ा अचानक खुला और मैरी दिखाई दी। मैरी कौन है? मैरी नैरेटर की, इस बिजनेसमैन की पत्नी है, वाइफ। वो अचानक दिखाई दी। वो कहाँ नीचे से आ रही थी। Suddenly the front hatch was thrown open, वो खुल गया। थ्रो मने टू थ्रो मने फेंकना, और टू थ्रो ओपन यानी खोल देना। देखिए ये अगला शब्द है टू थ्रो ओपन। थ्रो मने फेंकना, throw the stone, throw the water, dirty water. यहां पर क्या अर्थ हुआ? थ्रो ओपन का अर्थ हो गया खोल देना। Throw open the door, throw open your ideas, अपने विचारों को खोल दो। तो I she threw open the door and suddenly appeared. And appear मतलब दिखाई देना, मैंने आपको बताया पहले, अपीयर मैंने दिखाई देना। तो मैरी अपीयर्ड, और मैरी ने क्या कहा? वी आर सिंकिंग। जैसे ही दरवाज़ा खोला उसने हस्बैंड को सामने देखा जो व्हील पकड़े हुए थे जोरों से, और बिना ये ध्यान दिए कि उसका रिब टूट गया है, दांत टूट गया है, मुंह में खून है, उसने जोर से चिल्लाया, हम लोग डूब रहे हैं। कहाँ की बात कर रही थी वो? जहाज के नीचे की, बोट के नीचे तले की बात कर रही थी, जहां पर वो लोग थे। We are sinking, she screamed, जोर से चिल्लाई। टू स्क्रीम मतलब बहुत जोरों से चिल्लाना, बहुत जोरों से चिल्लाई। She screamed, the decks are smashed. जो उसका नीचे का हिस्सा है जो जहाज का, वो टूट गया है। स्मैश होना मतलब टूट जाना, स्मैश्ड मतलब टुकड़े टुकड़े हो जाना। Decks are smashed, we are full of water.
टूट गया है, पूरा पानी भर गया है, नीचे पूरा पानी भर गया। जोरों से चिल्लाई वो। और जोरों से चिल्लाने का कारण क्या था? एक तो ये कि नीचे का टूट गया है, पानी भर रहा है, मतलब जहाज डूबेगा। और दूसरा वो नीचे उसके परिवार के लोग भी थे, और साथ ही जो दो लोगों को लेकर चले थे, ये बिजनेसमैन स्विस का था और एक अमेरिकन था, ये लोग जो चले थे ये कहाँ हैं? तो मैरी ने जैसे ही देखा हस्बैंड को जोर से चिल्लाई, she screamed, we are sinking, the decks are smashed and we are full of water. और अब पूरा पानी भर गया, लबरेज हो गया है। टेक द व्हील, जैसे ही उसने सुना तुरंत बिजनेसमैन ने कहा, नैरेटर ने कहा मैरी को कि व्हील को पकड़ो। I shouted as I scrambled for the hatch. I shouted as I scrambled for the hatch. Scramble करना मतलब संघर्ष करना, कोशिश करना पकड़ने की। तो मैं पकड़ने की कोशिश किया क्योंकि जहाज तो हिल रहा था, लहरा रहा था, हवाएं अलग आ रही थी, तरंगें अलग आ रही थी, उसका पानी अलग, आ, अलग भरा हुआ उछल रहा था। तो मैंने मैरी को चिल्लाया, मैरी आओ व्हील को पकड़ो, और मैं दरवाजे की तरफ भागा क्योंकि व्हील पे रहना किसी को ज़रूरी है। Larry and Herb were pumping like mad men. जो दो आदमी मैं लेके चला था, जिसमें से एक का नाम लैरी था, एक का नाम हर्ब था, एक अमेरिकन था और एक स्विस था। इनको लेके मैं जो चला था, ये लोग पंपिंग कर रहे थे। क्या पंपिंग कर रहे थे? अंदर जो पानी था उसको मशीन से बाहर फेंक रहे थे। अंदर जो पानी था उसको मशीन से बाहर फेंकते जा रहे थे। मैरी चिल्लाई, she screamed. मैंने उसके जवाब में मैरी को कहा व्हील पकड़ो, और मैं स्वयं कहाँ चला गया, दरवाजे को पकड़ा। दरवाजे को पकड़ने के लिए स्क्रैम्बल करने लगा। दरवाज़ा भी लहरा रहा था पानी में। किसी तरह उसको पकड़ा और देखा कि लैरी और Herb, they were pumping like mad men. वे लोग क्या कर रहे थे? पागलों की तरह पानी निकाल रहे थे। जितना पानी आ रहा था उसको निकालने का प्रयास कर रहे थे। Broken timbers hung at crazy angles. Timber यानी लकड़ी, ब्रोकन यानी टूटे हुई, टूटी हुई लकड़ी जो थी वो क्रेजी यानी पागल जैसे एंगल में, बड़े अजीब अजीब एंगल में वो लकड़ियाँ यहाँ से वहाँ उछल रही थी, टंगी हुई थी, पड़ी हुई थी। क्योंकि लकड़ियाँ कहाँ से आ गई? जहाज में रही होंगी लकड़ियाँ, और उसके साथ ही जहाज के कुछ टुकड़े भी निकले होंगे, पानी के बौछार से जब टकराए होंगे, तरंगों से जब टकराए होंगे, तो वो जो लकड़ियाँ थी वो सब यहाँ वहाँ उछल रही थी, यहाँ टंगी थी, वहाँ टंगी थी। तो broken timber hung at crazy angles.
The whole starboard side bulged inward. जो जहाज़ का जो किनारा होता है, स्टार बोर्ड साइड, वो साइड जो एक तरफ़ का है, whole starboard side bulge inward. To bulge माने फूल जाना, B U L G E, bulge यानी क्या? फूल जाना। मेरा जो जहाज़ था वो फूल गया, जहाज़ का एक हिस्सा अंदर से फूल गया। मतलब क्या हुआ? मैंने ऐसा झांका तो अंदर से फूला हुआ दिखा, और मैंने देखा कि हैरी, लैरी और हर्ब दोनों पानी फेंक रहे हैं बाहर। ये मेरी पहली नज़र में सब जो दिखाई दिया उसका विवरण कर रहा हूं मैं। और लकड़ी के टुकड़े जो थे वो उड़ रहे थे, लहरा रहे थे, टंगे हुए थे यहाँ वहाँ। और बल्ज मैंने बताया लकड़ी अंदर से दब गई थी, बाहर से बहुत जोरों का पानी की मार पड़ी होगी जहाज़ में, तो जहाज़ के जो डेक है नीचे का हिस्सा उस पर मार पड़ी होगी साइड वॉल पे। परिणाम क्या हुआ होगा? लकड़ी मुड़ के अंदर की ओर फूल गई होगी। The whole starboard side bulge inward, अंदर की ओर, not outward, inward. Clothes, crockery, charts, tins and toys. Clothes, crockery, charts, tins and toys, they sloshed about in deep water. गहरे पानी में। कहाँ का गहरा पानी? समुद्र का गहरा पानी नहीं, डेक के अंदर के ही पानी में। वहाँ पर सब लहरा रहे थे। क्या चार्ट लहरा रहा था जो उनके जहाज के संबंधित चार्ट थे, खिलौने लहरा रहे थे जो उनके बच्चों के थे, टिन के डब्बे, टिन के बर्तन, खाने पीने के बर्तन, क्रॉकरी, कांच के बर्तन, ये सब लहरा रहे थे। कपड़े, क्योंकि सब जगह पानी भर गया था, सब लहरा रहा था। I half swam and half crawled. अब मैंने जो दरवाजे को जो मैं पकड़ा हुआ था, I scrambled to hold door, मैंने झांका, देखा वो नीचे पानी भरा हुआ है, सब सामान यहाँ वहाँ तितर बितर हो रहा है, पानी में लहरा रहा है और दोनों पानी निकालने में बहुत मेहनत कर रहे हैं। मैं तुरंत भागा अंदर नीचे की ओर, और आई स्वैम, हाफ स्वैम बोलता है वो, देखिए हाफ स्वैम मतलब टू स्वैम मतलब स्विम, तैरना। तो आधा तैरते हुए, आधा तैरते हुए मतलब क्या? हाफ स्विमिंग मतलब पानी गहरा था लेकिन इतना गहरा नहीं कि मैं पूरा स्विमिंग करूं।
लहराते हुए पानी को ऐसा छूते हुए मैं कैसे भी वहाँ पहुँचा, थोड़ा तैरना थोड़ा करते हुए, और हाफ क्रॉल्ड। क्रॉल करना मतलब घिसटना, घिसटते हुए, क्योंकि उस जो जहाज था वो बुरी तरह डावाडोल हो रहा था और उसके साथ ही अंदर का पानी भी अपना दबाव बनाते हुए जो भी चीज़ सामने आ रही थी इसको झपार से, अपनी झपार से फेंक देता था। तो मुझे सुनिश्चित करना था कि मैं पकड़े रहूं अपने को, मैं मजबूत रहूं, मैं पानी के बहाव में न बह जाऊं। तो I half crawled and half swam into the children's cabin, और वहाँ जो बच्चों का जो कमरा था कैसे वहाँ पहुँचा। तो मैंने पत्नी को देख लिया, उसको व्हील दे दिया। I saw my wife, gave her the wheel, right? I saw the two people who were pumping water out, right? Now it was a turn for me to see my children, and I saw my children who were inside the cabin. And I shouted, Are you all right? क्या तुम लोग ठीक हो? I asked. आवाज आई, Yes. They answered from an upper bunk. They answered from an upper bunk. वो कैबिन के अंदर ऊपर की तरफ खंड बना हुआ था, उस खंड से आवाज आई, हाँ सब ठीक है, yes yes we are all right. ये बंक से आवाज क्यों आई? क्योंकि नीचे तो पानी भरा था, तो वो लोग वहां पे घुस गए थे। एक तरह का खंड है कैबिन के अंदर का खंड, उसके अंदर वो लोग घुस गए थे और वहां से उन्होंने, हाँ हम लोग ठीक हैं। I shouted, are you all right? Narrator says, and reply came, yes yes we are all right, from the upper bunk. But my head hurts a bit. But my head hurts a bit, said Sue. To hurt माने चोट पहुंचाना। मेरे सिर को थोड़ी चोट पहुंच गई है, ऐसा सू ने कहा। सुजाने ने, जो उनकी डॉटर थी, सुजाने जो उनकी डॉटर थी, उसकी आवाज आई और उनका सब कुछ ठीक है पापा, all right, yes we are fine, but my heart, my head hurts a bit, pointing to a big bump over her eyes. यहाँ आंख के पास फूल गया था। बम्प यानी फूलना, बल्ज आउट हो जाना, बल्ज इन नहीं, बल्ज आउट। जहाज का जो दीवार थी वो पानी के दबाव से क्या हो गई थी? बल्ज हो गई थी अंदर की ओर। और यहाँ बच्ची को क्या हो गया था? सुजाने को, सुजाने का जो ये है हिस्सा किसी से टकराया होगा तो उसका ये हिस्सा बल्ज हो गया। इट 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 के ए बिट बम्प आ गया थोड़ा सा उसमें। इट मा a big bump over her eyes. उसने इशारा किया, यस यस मेरा सिर थोड़ा दुख रहा है ऐसा करके उसने इशारा किया। Said Sue, pointing to a big bump over her eyes. I had no time to worry.
about the bumped head. मेरे पास तो समय नहीं था कि मैं चिंता करूँ कि उसके सिर में क्या हो गया। जो बम्प्ड हेड था, जो सिर टकराया था किसी चीज़ से, जिसके ज़िक्र सुजाने ने किया, मेरे पास समय नहीं था। मैं छोड़ दिया, आगे बढ़ गया। After finding a hammer, screw and canvas, मतलब मैं बस ये पूछा कैसे हो तुम लोग, उसने कहा सब ठीक है। सुजाने ने कहा मेरे को थोड़ी चोट लगी है, यहाँ आँख फूली है, थोड़ा दर्द है। मैंने ध्यान नहीं दिया और अपने काम में लग गया। मेरा काम क्या था, मैं वहाँ गया था देखने और साथ ही साथ स्क्रू लेने, हैमर लेने और कैनवस लेने। कैनवस यानी मोटा बड़ा कपड़ा और हैमर यानी हथौड़ा। तो लंबा बड़ा कैनवस लेने गया था, बड़ा कपड़ा, स्क्रू लेने गया था और हैमर लेने गया था। After finding a hammer, screws and canvas, screw, screw आप समझते हैं, screw bolt, nut and screw. तो स्क्रू लेने गया था, उसकी स्पेलिंग देखिए S C R E W. I struggled back on the deck, और उसको लेके मैं वापस आया डेक पर। Struggled back on the top deck with the starboard side bashed open. We were taking water into each wave. मैं कैसे भी करके स्ट्रगल करके, मेहनत करके, स्ट्रगल करना मतलब संघर्ष करना, स्ट्रगल करने का अर्थ संघर्ष करना। मैं संघर्ष करते हुए वापस आया, ऊपर पहुंचा। मेरा जो स्टार बोर्ड था, जो साइड का जहाज का जो साइड का हिस्सा था, वहां क्या हो गया था, लहरों ने जो बुरी तरह मारा था, बैश ओपन, उन्होंने मार मार के उसको खोल दिया था। बैश करना मतलब मारना। That boy was bashed very badly by the crowd. That thief was bashed very badly by the crowd. भीड़ के द्वारा उस चोर को बुरी तरह मारा गया। तो यहाँ लहरों ने मारा था दीवार को, और क्या कर दिया था, बैश्ड ओपन। जैसे थ्रो ओपन मैंने बताया, थ्रू ओपन खोल देना, यहाँ पे बैश्ड ओपन मार मार के उसे खोल दिया था, यानी लकड़ी के पट्टे जो जहाज के थे वो निकल आए थे। We were taking water with each wave that broke over us, और हर लहर के साथ पानी अंदर आ रहा था, क्योंकि वहाँ एक होल हो गया था, लकड़ी नहीं थी तो होल हो गया था, तो हर लहर के साथ पानी अंदर आ रहा था। We were taking water with each wave that broke over us. जो भी तरंग हमारे पास आती थी, जो भी लहर आती थी, तब अंदर आ रही थी। If I could make some repairs we would surely sink. और मेरे दिमाग में तो ये था कि यदि हम कुछ रिपेयर नहीं कर पाएंगे, यदि हम इस टूटी हुई जगह को ठीक नहीं कर पाएंगे, तब तो हम पक्का डूब जाएंगे। If I could not make some repairs, यदि मैंने यहाँ कुछ रिपेयर नहीं किया, we would surely sink. मेरे दिमाग में तो ये था कि ये टूटा हुआ उसको बनाना है, और उसको बनाने के लिए ही मैं नीचे गया था कि वहाँ से स्क्रू और हैमर और कपड़ा लेके आऊँ, वो लेके वापस आया। उस दरमियान मैंने उन दोनों को काम करते देखा, पंप का पानी निकालते। उसी दरमियान मैंने अपने बच्चों को कैबिन के बंक में बैठे हुए देखा। उसी दरमियान मेरी बच्ची ने मुझे बताया कि उसे सिर में लगी है, लेकिन मेरे पास तो फुर्सत नहीं थी क्योंकि मुझे वापस आना था। वापस आके जो टूटा हुआ हिस्सा है जहाँ से पानी की तरंग के कारण पानी बार बार आ रहा था, उसे बंद करना था, क्योंकि यदि बंद नहीं करूँगा तो जहाज़ डूब जाएगा। बस if I could make some repairs we would surely sink.